जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। आज हम आपको लेकर आए हैं सारनाथ। सारनाथ उत्तर प्रदेश राज्य के वाराणसी ज़िले में पड़ता है। सारनाथ जिला वाराणसी मुख्यालय से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सारनाथ ही वह स्थान है जहां पर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के बाद पहला उपदेश दिया था। सारनाथ बौद्ध धर्म के चार प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है। वो चार तीर्थ स्थल इस प्रकार हैं: सारनाथ, लुम्बिनी, बोधगया, कुशीनगर।
आप देख पा रहे हो कितना शानदार जगह है, खूबसूरत प्लेस, शानदार नज़ारा। हमारे चारों तरफ आपको हरियाली दिखाई दे रही होगी। आप देख पा रहे होंगे कितना शानदार व्यू है।
हमारे सामने जो दिखाई दे रहा है यही है महात्मा बुद्ध जी का दिव्य मंदिर। इसी के अंदर महात्मा बुद्ध जी की एक दिव्य प्रतिमा बैठाई गई है। अभी हम आपको मंदिर के अंदर ले चलेंगे और दिखाएंगे बुद्ध जी की वो दिव्य प्रतिमा। यहाँ पे निर्देश दिया गया है और बताया गया है कि कब कब मंदिर खुलता है, कब बंद रहता है। चलिए हम और आगे लेके चलते हैं और दिखाते हैं और हमें इस मंदिर के अंदर क्या दिखाई देता है। सारनाथ एक ऐसा दिव्य प्लेस है जहाँ पर फॉरेनर, फॉरेनर पर्यटक प्रतिदिन यहाँ पर आते रहते हैं। दुनिया भर से पर्यटकों का आवागमन प्रतिदिन यहाँ पर होता रहता है। आगरा के ताजमहल के बाद सारनाथ ही वो है एक ऐसा स्थान है जहाँ पर विदेशी पर्यटकों का आवागमन होता है। यहाँ के बुद्ध मंदिर में विदेशी पर्यटक बुद्ध की प्रार्थना भी करते हैं और आपको यहाँ पर मॉन्क्स भी दिखाई देंगे जो कि बुद्ध के ज्ञान को प्रकाशित करते हैं। देखिए हम पहुँच चुके हैं बुद्ध जी के मंदिर में और मंदिर की दीवारों पर आपको खूबसूरत पेंटिंग का नमूना दिखाई देगा। आप देख पा रहे होंगे कितना खूबसूरत और दिव्य अलौकिक मंदिर है। मंदिर के अंदर आते ही आपको एक अद्भुत सुकून की प्राप्ति होगी। आप देख पा रहे होंगे कितना शानदार नज़ारा है और मंदिर की खूबसूरती भी बहुत कमाल की है। आपको मंदिर में बहुत ही साफ सफाई देखने को मिलेगी और साथ ही आपको यहाँ पर विदेशी पर्यटक भी देखने को मिलेंगे। आप देख पा रहे होंगे मंदिर की दीवारों पर खूबसूरत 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 नक्काशियाँ की गई हैं और हमारे सामने वो जो दिव्य मूर्ति दिखाई दे रही है वही है महात्मा बुद्ध जी बुद्ध जी की दिव्य प्रतिमा। देखिए क्या अद्भुत नज़ारा है यहाँ का। इस मंदिर के परिसर में आते ही आपको अद्भुत सुकून मिलेगा। आप देख पा रहे होंगे लोग उनका दर्शन भी कर रहे हैं। देखिए कितना अद्भुत नज़ारा है। इस मंदिर का बनावट बहुत ही कमाल की है। आपको अभी हम बाहर से इसका दृश्य दिखाएंगे तो आप बोलेंगे कि वाह क्या मंदिर है। बहुत ही अद्भुत भरा दृश्य है। आप देख पा रहे होंगे बुद्ध जी की प्रतिमा।
और साथ ही आप देखेंगे दीवारों पर कितनी खूबसूरत नक्काशियाँ की गई हैं। ये सभी वही नक्काशियाँ हैं जो महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध जी ने अपने जीवन काल में लोगों को ज्ञान दिया है और उनके बीच बैठकर अपने अपने ज्ञान को प्रकाशित किया है। अब देख पा रहे होंगे चारों तरफ। चलिए हम आपको अब लेके चलते हैं मंदिर के बाहर और बाहर से इस मंदिर का आपको हम दृश्य दिखाते हैं। अब देखिए कितना खूबसूरत है ये मंदिर, बहुत ही शानदार पेंटिंग और पत्थरों को बहुत खूबसूरत डिजाइनिंग दी गई है। यह मंदिर पूरी तरह पत्थरों से बना हुआ है। अब देख पा रहे होंगे कितना खूबसूरत है। यहाँ पर आपको नेपाली और चाइनीज लोग बहुत ज़्यादा दिखाई देंगे, क्योंकि चाइनीज और नेपाली लोग महात्मा बुद्ध जी को अपना इष्ट मानते हैं। चलिए हम आपको अब एक मंदिर में लेके चलते हैं। आप देख पा रहे होंगे यही है उस मंदिर का द्वार। आपको इसके आगे आपको जाते ही महात्मा बुद्ध जी की एक दिव्य प्रतिमा दिखाई देगी, जहां पर महात्मा बुद्ध अपने पांच शिष्यों को ज्ञान की प्राप्ति दे रहे हैं। अब देख पा रहे होंगे यह महात्मा बुद्ध जी का है दिव्य प्लेस। देखिए यही है वो जगह जहां पर महात्मा बुद्ध जी ने अपना पहला उपदेश दिया था। अब देख पा रहे होंगे कितना अद्भुत नज़ारा है। और आपको बगल में ही यहाँ के आपको बगल में दिखाई देंगे फोनेरन भी। आप देख पा रहे होंगे कितना अद्भुत नज़ारा है। चारों तरफ आपको यहाँ के श्रद्धालुगण दिखाई देंगे। Sarnath mandir अशोक सम्राट द्वारा बनवाया गया था तथा यहाँ पर अशोक स्तंभ भी स्थित है। अशोक स्तंभ को भारत का राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में भी जाना जाता है। सारंगनाथ महादेव की स्थापना के पश्चात इस जगह का नाम सारनाथ पड़ा। यहाँ पर प्रत्येक वर्ष सावन के माह में मेला भी लगता है। बारहवीं सदी में तुर्की आक्रमणकारियों द्वारा सारनाथ के स्तंभ को नष्ट कर दिया गया था। आइए जानते हैं महात्मा बुद्ध के बारे में। महात्मा बुद्ध दुनिया के सबसे ज्ञानी महात्मा थे। इन्होंने सत्य के माध्यम से दुनिया के सामने एक नए धर्म की स्थापना की। आज महात्मा बुद्ध को कई देशों में भगवान इष्ट के रूप में पूजा जाता है। कुछ लोग इन्हें अपना इष्ट भी मानते हैं। महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी, नेपाल में हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन तथा माता का नाम महामाया था। महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था।
इनके जन्म के सातवें दिन ही इनकी माता का देहावसान हो गया। इनका लालन पालन इनकी मौसी महाप्रजापति गौतमी ने किया था। उनतीस वर्ष की आयु में इनका विवाह यशोधरा से हुआ। विवाह के पश्चात इनका एक बेटा हुआ जिसका नाम इन्होंने राहुल रखा था। लेकिन सिद्धार्थ का मन गृहस्थ जीवन में न लगकर सा, साधना की ओर निकल पड़े और साधना के माध्यम से इन्होंने सत्य की खोज करनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने अपना घर एवं राजपाट सब छोड़कर सत्य की खोज में निकल पड़े। कई वर्षों के पश्चात कठोर तपस्या और साधना के बाद इन्होंने बोध गया बिहार में सत्य का ज्ञान की खोज कर ली। ज्ञान प्राप्त करने के पश्चात सिद्धार्थ सिद्धार्थ से महात्मा बुद्ध के नाम से विख्यात हो गए और लोग उन्हें महात्मा बुद्ध के नाम से पूजने लगे। महात्मा बुद्ध की कृतियाँ आप किताबों में भी पढ़ सकते हैं। ये देखिए जो हमारे सामने दिखाई दे रहा है, ये आपने देखा होगा कि यही ये चाइनीज़ लोगों का मेन जैसे बोलते हैं मंत्र होता है। जो भी इसको घुमाता है उसकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। देखिए क्या अद्भुत दृश्य है। चलिए हम और आगे चलते हैं और दिखाते हैं। दिव्य रूप देखिए, ये है वो दिव्य मंदिर। इस मंदिर को बहुत ही खूबसूरत तरीके से तैयार किया गया है। आप देख पा रहे होंगे इस मंदिर की बनावट क्या कमाल की है। मंदिर के चारों तरफ़ आपको खूबसूरत पार्क दिखाई देंगे और पार्क में हरे भरे पेड़ पौधे लगे हुए हैं जो इस मंदिर की खूबसूरती को चार चाँद लगा देते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ का माहौल और वातावरण कितना शांत है। यहाँ पर आकर एक आपको अद्भुत अद्भुत ही शांति का आवागमन होगा। आप देख पा रहे होंगे कि कैसा कैसा अद्भुत जगह है और यहाँ पर यहाँ पर जो पार्क बना हुआ है उसकी खूबसूरती भी बहुत कमाल की है, क्योंकि पार्किंग जो पार्क है, पार्क को बहुत व्यवस्थित ढंग से साफ़ सुथरा रखा गया है। ये मंदिर का पीछे का साइड है। अब पीछे से देखने पर मंदिर इस प्रकार दिखाई देता है। देखिए क्या अद्भुत दृश्य है। वाह भाई साहब, ये तो बहुत ही खूबसूरत प्लेस है। अगर आप बनारस आए तो यहाँ पर एक बार ज़रूर आएँ, क्योंकि आपने आप अगर बनारस आए हैं Sarnath Sarnath नहीं घूमा तो कुछ नहीं घूमा। देखिए क्या अद्भुत नज़ारा है यहाँ का, बहुत ही खूबसूरत प्लेस है ये।
आप देख पा रहे होंगे कितना अद्भुत दृश्य है यहाँ का। चारों तरफ हरियाली दिखाई दे रही है, खूबसूरत पार्क बने हुए हैं। यहाँ पर आकर आप अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। देखिए कितना अद्भुत नज़ारा है। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में अगले लोकेशन पर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।